नमस्कार, स्वागत है आपका India News के डिजिटल platform पर और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। Sachin Pilot के पिता Rajesh Pilot की आज यानी 11 जून को पुण्यतिथि है। अटकलें चल रही हैं कि Sachin Pilot आज कुछ बड़ा करने वाले हैं, लेकिन अभी तक कार्यक्रम के मुताबिक dausa के भडाना में सुबह Rajesh Pilot की श्रद्धांजलि सभा हो रही है। बताया जा रहा है कि सभा में राजनीतिक भाषण नहीं होगा। हालांकि श्रद्धांजलि सभा में शामिल होने वाले विधायकों और मंत्रियों से pilot की ताकत आंकी जाएगी। सूत्रों का कहना है कि कई मंत्रियों के साथ पूर्व rajasthan के बड़ी संख्या में विधायक और congress नेता इसमें शामिल होंगे। इसके बाद pilot सुबह करीब साढ़े ग्यारह बजे dausa से गुर्जर छात्रावास में अपने पिता Rajesh Pilot की मूर्ति का अनावरण करेंगे, लेकिन इस कार्यक्रम में अभी तक pilot के भाषण का कार्यक्रम नहीं है। pilot ने इस कार्यक्रम में भी कुछ देर रुकने का प्रोग्राम है। उसके बाद वो फिर गाजियाबाद के पास अपने गांव जाएंगे। गुर्जर छात्रावास में अनावरण कार्यक्रम में भी कोई बड़ी भीड़ जुटाने की योजना pilot समर्थकों की नहीं है। वहां ना ही इस तरह की तैयारियां की गई हैं। आपको बता दें, pilot 1 जून से अब तक चुप है। उन्होंने 31 मई तक अपनी मांगों पर कार्रवाई को लेकर मुख्यमंत्री ashokgehlot को अल्टीमेटम दिया था, लेकिन इस बीच गहलोत और pilot की राहुल गांधी से मुलाकात हुई और उसके बाद pilot और गहलोत दोनों ही चुप हैं। फिलहाल बताया जा रहा है कि pilot की 11 जून ना तो congress पार्टी छोड़ने की कोई योजना है और ना ही नई पार्टी या बड़ी घोषणा करने की कोई संभावना है। pilot राहुल गांधी के विदेश से लौटने का इंतजार कर रहे हैं। वो उसके बाद राहुल गांधी से मुलाकात करके ही अपना अगला कदम उठाएंगे। आपको बता दें, उल्लेखनीय है कि Sachin Pilot और ashokgehlot के बीच चल रही सियासी खींचतान में का पार्टी ने अपने स्तर पर निस्तारण करने की पूरी कोशिश की है। congress संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल ने pilot और गहलोत की राहुल गांधी के साथ हुई मुलाकात के बाद मीडिया के सामने दावा किया था कि सुलह का फॉर्मूला निकाल लिया गया है। उसके बाद दोनों नेताओं को एक साथ मीडिया के सामने लाया गया था, लेकिन उसके बावजूद अभी तक सुलह का फॉर्मूला सामने नहीं आ पाया है। दोनों नेताओं के बीच सियासी तनाव अभी भी जारी है। फिलहाल के लिए इतना ही और भी अपडेट्स के लिए जुड़े रहे India News के डिजिटल platform के साथ। धन्यवाद।